ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। रमज़ान मुसलमानों का सबसे मुबारक महीना है जिसमें भूख प्यास की शिद्दत को महसूस किया जाता है। तमाम न्यामतें सामने होने के बावजूद भी हम खा नहीं सकते और ना ही पी सकते हैं जब तक के इफ्तार का वक्त ना हो जाए। कहने का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक तआला उम्मत को एक तरबियत से गुजार कर यह समझाना चाहता है कि भूख प्यास और तमाम न्यामतें अल्लाह ही की दी हुई है और उसी की तरफ से है। इंसान की ज़िंदगी मौत बीमारी शिफा इज्जत ज़िल्लत अल्लाह ही के हुक्म से मिलती है। आज अगर मुसलमान ज़िल्लत की ज़िंदगी गुजार रहा है तो कहीं तो हमारे हाथों की कमाई है। हम आपस में मुत्तहिद नहीं है, हमारी नीयतें साफ नहीं है, हलाल हराम की पहचान नहीं है, दूसरे का हक मारने में कोई गुनाह नहीं समझते, पड़ोसियों के साथ सिवाय झगड़ने के कुछ नहीं करते। बताओ तो कितने लोग पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात रखते हैं। गरीब बेवाओं की तादाद मुस्लिम माशरे में काफ़ी है। हाल ही में लॉकडाउन के वक्त गरीबों की तादाद का अंदाज़ा भी नज़र आया। समझ में नहीं आता कि मुस्लिम माशरे के इन बिखरे तिनकों को किस तरह से जोड़ा जाए। कोई इज्तिमाइयत नहीं, बज़ाहिर हम एक होने की कितनी ही बड़ी बातें कर ले, पर सच्चाई यह है कि हमारे अंदर आज भी अपनी जमातों को, मसलकों को, फिरकों को लेकर इस कदर तास्सुब है कि एक दूसरे को आज भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। गरीबों में मदद भी करते हैं तो सियासी मुफाद को मद्देनज़र रखकर। अल्लाह नीयतों को देखता है। उम्मीद यह की जा सकती है कि जितने भी लोगों ने खिदमत खल्क को अंजाम दिया है अल्लाह कबूल करे। खैर जैसे तैसे लॉकडाउन ख़त्म होने की कगार पर यह बात भी समझ में नहीं आती कि बिला वजह हम बाज़ारों का रुख करते क्यों हैं जब तकरीबन आधा रमज़ान गुजरने को है, नमाजों को घरों में अदा किया जा रहा है। पिछले 40 दिन से भी ज़ायद वक्त मस्जिदों को ताले लगाए गए। तमाम मुसलमानों ने हुकूमत के हुक्म पर अमल भी किया और यह लॉकडाउन अवाम की भलाई के लिए ही था। पर क्या कुछ और दिन हम घरों में नहीं बैठ सकते? कैसे कैसे वीडियोस वायरल हो रहे हैं, खासकर मुस्लिम खवातीन बाजारों का रुख कर रही हैं। एक वीडियो तो सबसे ज्यादा वायरल हुआ है कि दुकान खुलते ही कुछ खवातीन कपड़े खरीदने के लिए दुकान में चली गई, पुलिस ने दुकान को बंद किया। आखिरकार दुकान से कूदने की नौबत आई। कहने का मतलब यह है कि किस खुशी में हम नए कपड़े खरीदे। इस महामारी में देश को ही नहीं बल्कि दुनिया को घुटनों पर लाया है। गरीब खाना न होने की वजह से दम तोड़ रहा है। मासूम बच्चों को माएँ दूध नहीं पिला पा रही। आज भी लाखों मजदूर सड़कों पर छोटे बच्चे औरतों के साथ पैदल चल रहे हैं। और एक हमारा माशरा है जिसे खरीद फरोख्त की पड़ी है। खासकर खवातीन को बाजारों में जाने की जल्दी रहती है। पहले ही हम दुनिया की नज़रों में खटक रहे हैं, इसका ठीकरा तुम्हारे ही सरों पर फोड़ने की साजिशें चली जा रही। साजिशों को समझने की जरूरत है। हुकूमत बार बार कह रही कि घरों में रहे, महफूज रहे, अभी भी बीमारी का ख़तरा टला नहीं। रमज़ान अगर हम जुम्मा मस्जिद दरबार गली जाने से ही मुकम्मल नहीं होता, ऐसा नहीं है पूरी उम्र रमज़ान दरबार गली जुम्मा मस्जिद में ही गुजारा है। अच्छा है कम से कम नमाजें तो मुकम्मल हो रही है। वैसे भी बाज़ारों को सजा कर कौन से अल्लाह के वली बने बैठे हो। रात भर बाज़ारों में घूमना, सहरी के बाद सोकर सीधे इफ्तार को उठना, यह तो अब तक इसी तरीके से रमज़ान गुजारते आए हैं। अल्लाह के बंदो, कुछ तो साजिशों को समझने की कोशिश करो। तुम्हारी मदद के लिए आसमान से फरिश्ते उतरने वाले नहीं है। आखिर कौन सा तीर हमने मारा है जो अल्लाह तुम्हारे लिए आसमान से फरिश्ते उतारेगा। खैर, जिस तरह कोरोना की शुरुआत तबलीगी जमात से हुई थी, कहीं इसका आखिर भी तुम्ही से ना हो। शराब के लिए भीड़ भी होती है तो इस पर कोई चर्चा नहीं होती, पर बाज़ारों में रमज़ान की ख़रीदी के लिए आओगे तो सवालों में घिर जाओगे। और वैसे भी ईद बड़े ही सादगी से मनाने होगी। मेरी अपनी ज़ाती राय भी है कि कईयों ने यह भी कहने के लिए कहा है कि इस बार किसी तरह की ख़रीद फ़रोख्त देश हित को सामने रखते हुए ख़रीद फ़रोख्त नहीं की जाएगी और यही पैसा लॉकडाउन की वजह से जो गरीब गरीब तबका है, जो भूख की वजह से सिसक रहा है, तमाम सदका खैरात ज़कात इन पर खर्च की जाएगी। इस बार बेहतरीन मौका है क्योंकि बेलगाम शहर में हर साल हरमैन जाकर फाइव स्टार इबादत करने वाले भी काफ़ी लोग हैं। शायद ज़्यादा नेकियों का शौक़ भी हो इन पर। कहते हैं गरीब की दुआओं का कोई मोल नहीं होता, गरीब की दुआएं सीधा अर्श तक पहुँचती है। लिहाजा रमज़ान की ईद सादगी से मनाने का फ़ैसला करे, बाज़ारों की जीनत ना बने, इबादतों में अपना वक्त सर्व करे। मिल्लत बड़े ही संजीदा दौर से गुजर रही है, बातिल ताकतें हर लम्हा साजिशों के जाल बुन रही है। एक रमज़ान सादगी से गुजारने से बहुत बड़ा नुकसान नहीं होने वाला। क्या मालूम कि तुम्हारा बाज़ारों में ना निकलना किसी के साजिशों पर पानी तो नहीं फेर देगा। आपको सोचना होगा, बेवजह घूमने से बचे, खतरा भी टला नहीं है। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।